हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल TECH Tandav में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आप whatsapp में फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे या फिर whatsapp में वेरिफिकेशन कोड नहीं आ रहा है, इसके पीछे कुछ कारण है। मैं एक एक करके सारे कारण इस video में कवर करूंगा और इस video में मैं कुछ टिप्स दूंगा। उस टिप्स को आपको एक एक करके फ़ोन में अप्लाई करना है। दोस्तों, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका फ़ोन में वेरिफिकेशन कोड ना आने का प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। इसलिए दोस्तों, video छोटा सा होगा, video को कहीं पे भी स्किप मत करना, video को पूरा देख लेना। तो दोस्तों, मैं हूँ Rabi Ray. अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और video को एक लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस video को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप जिस सिम से whatsapp अकाउंट खोलना चाहते हैं वो सिम आपका फ़ोन में लगा होना चाहिए और उस सिम में एसएमएस और फ़ोन कॉल के लिए रिचार्ज होना चाहिए। तो दोस्तों, आपको कंफर्म कर लेना है कि आपका सिम में एसएमएस और फ़ोन कॉल के लिए रिचार्ज है या नहीं। फिर दोस्तों, आपका फ़ोन में अगर कॉल ब्लॉकर ऐप है या फिर कॉल ब्लॉकर सेटिंग है तो उसको आपको बंद करके रखना होगा। जब तक आपका फ़ोन में whatsapp का नंबर वेरिफिकेशन ना हो जाए तब तक आपको कॉल ब्लॉकर ऐप या सेटिंग को ऑफ करके रखना होगा। या फिर आपका फ़ोन में अगर टास्क किलर ऐप है या फिर टास्क किलर सेटिंग है तो उसको भी आपको बंद करके रखना होगा। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों, आपका फ़ोन का इंटरनेट ऑन होना चाहिए या फिर आपका फ़ोन कोई भी वाईफाई से कनेक्टेड होना चाहिए और वो इंटरनेट कनेक्शन स्ट्रांग होना चाहिए। और दोस्तों, फ़ोन का जो नेटवर्क है वो नेटवर्क सिग्नल भी स्ट्रांग होना चाहिए। तो आपको ये दो चीज़ कंफर्म कर लेना है कि आपका फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन स्ट्रांग है या नहीं और नेटवर्क सिग्नल स्ट्रांग है या नहीं। अगर इंटरनेट कनेक्शन वीक होगा और नेटवर्क सिग्नल भी अगर वीक होगा तो आपका फ़ोन में वेरिफिकेशन कोड नहीं आएगा। और दोस्तों, कुछ फ़ोन नंबर है जो whatsapp में सपोर्ट नहीं करते हैं, जैसे कि V O I P number, landline number, toll free number, premium number, universal number, private number. ये सब नंबर whatsapp में सपोर्ट नहीं करते हैं। आपको अगर नहीं पता है कि ये सब नंबर क्या है, इसका मतलब है आपका फ़ोन नंबर ये सब में से नहीं है। और अगर आपका फ़ोन नंबर ये सब में से है तो आपका फ़ोन में वेरिफिकेशन कोड नहीं आएगा। आपको दूसरी फ़ोन नंबर से ट्राई करना चाहिए। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन के समय यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा है कंट्री का नाम और यहाँ पे है कंट्री का कोड। हमारा कंट्री इंडिया है और इंडिया का कोड नंबर है प्लस नाइन वन। हमें ये प्लस नाइन वन पे जगह में कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। हमें यहाँ पे प्लस नाइन वन जैसा है वैसा ही रहने देना है। ठीक है। फिर यहाँ पे हमें दस संख्या की फ़ोन नंबर टाइप करना है। हमें यहाँ पे याद रखना होगा, यहाँ पे हमें फिर से प्लस नाइन वन नहीं लगाना है या फिर यहाँ पे हमें जीरो भी नहीं लगाना है। ठीक है। हमें सिर्फ यहाँ पे टेन डिजिट का जो फ़ोन नंबर है वो हमें यहाँ पे टाइप करना है। तो आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर टाइप करने के समय ये ध्यान रखना है कि कोई मिस्टेक ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे फ़ोन नंबर लिखने के बाद आपको दो तीन बार चेक कर लेना है कि कहीं पे गलती हुआ है या नहीं। अगर यहाँ पे आप नंबर लिखने में गलती कर देंगे तो आपका फ़ोन में वेरिफिकेशन कोड नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों। तो मैं मेरा यहाँ पे पूरा नंबर टाइप कर लेता हूँ, फिर ये नेक्स्ट पे टैप कर देता हूँ।
फिर ओके पे टैप कर देता हूँ। फिर यहाँ पे देखिए क्या दिखा रहा है, वेरीफाई फ़ोन नंबर, और यहाँ पे बोल रहा है to automatically verify with a missed call to your phone. मतलब बोल रहा है कि हमें यहाँ पे एक मिस्ड कॉल दिया जाएगा और उससे ही हमारा फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आप अगर एसएमएस से वेरिफिकेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे वेरीफाई विद एसएमएस पे टैप करेंगे, ठीक है। तो मैं कंटिन्यू करता हूँ। फिर यहाँ पे हमें अलाउ कर देना है, फिर अलाउ कर देना है। फिर यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स एंड मीडिया का परमिशन मांग रहा है तो हमें यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप कर देना है, ठीक है। फिर से हमें अलाउ कर देना है, फिर से अलाउ कर देना है। तो दोस्तों देखिए मेरा whatsapp ओपन हो गए हैं, मतलब वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गए हैं। लेकिन दोस्तों आपका फ़ोन में अगर नहीं हो रहा है तो आप फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर लीजिए और कम से कम दो मिनट तक वेट कीजिए और दो मिनट के बाद फ़ोन को फिर से स्विच ऑन करके फिर से ट्राई कीजिए। फिर भी अगर नहीं हो रहा है तो आप whatsapp को अनइंस्टॉल कर दीजिए और फिर से प्ले स्टोर से whatsapp को इंस्टॉल कर लीजिए और फिर से ट्राई कीजिए, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों फिर भी अगर नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपका फ़ोन से दूसरी कोई फ़ोन में एक एसएमएस सेंड करना है और आपको ये देखना है कि आपका फ़ोन से एसएमएस जा रहा है या नहीं। अगर एसएमएस जा रहा है तो ठीक है, और अगर एसएमएस नहीं जा रहा है तो उसके लिए मैं आगे बताऊंगा क्या करना है। फिर आपको कोई दूसरी मोबाइल से आपका फ़ोन में एक एसएमएस सेंड करना है और ये देखना है कि आपका फ़ोन में एसएमएस आ रहा है या नहीं। अगर एसएमएस आ रहा है तो ठीक है, और अगर नहीं आ रहा है तो मैं आगे बताऊंगा क्या करना है। हाँ दोस्तों, जिसका फ़ोन से आप खुद का फ़ोन में एसएमएस भेज रहे हैं उसका फ़ोन में एसएमएस के लिए रिचार्ज जरूर होना चाहिए। फिर दोस्तों देखिए आपका फ़ोन से अगर एसएमएस नहीं जा रहा है या फिर एसएमएस नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए चलते हैं फ़ोन स्क्रीन में। हमारा फ़ोन में एसएमएस का एक ऐप होता है, जैसे कि मेरा फ़ोन में देखिए ये रहा एसएमएस का ऐप। तो ये एसएमएस ऐप पे हमें लॉन्ग प्रेस करना है। फिर यहाँ पे ऐप इन्फो का एक ऑप्शन आएगा, इस पर हमें टैप करना है, ठीक है। फिर हमें मैसेजेस ऐप का केच को क्लियर करना है। याद रखना केच को क्लियर करना है, ऑल डाटा क्लियर नहीं करना है। जैसे कि मेरा फ़ोन में यहाँ पे देखिए क्लियर डाटा, इस पर मैं टैप करूँगा। फिर यहाँ पे देखिए क्लियर केच का एक ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे ओके पे टैप कर देना है। तो इस तरह आपका फ़ोन में भी आपको मैसेजेस ऐप का केच को क्लियर कर देना है, ठीक है। फिर हमें बैक जाना है, फिर से हमें मैसेजेस ऐप पे लॉन्ग प्रेस करना है और फिर से हमें ऐप इन्फो पे जाना है। फिर हमें यहाँ पे ऐप परमिशन ढूंढना है। जैसे कि मेरा फ़ोन में देखिए यहाँ पे ऐप परमिशंस, तो आपका फ़ोन में भी ऐसे ही दिखेगा ऐप परमिशन का एक ऑप्शन, आपको उस पर टैप कर देना है, ठीक है। तो मैं टैप करता हूँ ऐप परमिशंस पे। फिर मेरा फ़ोन में देखिए यहाँ पे अलाउड और यहाँ पे नॉट अलाउड. मेरा फ़ोन में देखिए मैं मैसेजेस ऐप को क्या क्या परमिशन दे के रखा है, camera, contacts, file and media, microphone, phone and SMS. ये अलाउड के नीचे जितने भी परमिशन है ये सारे परमिशन मैं दे के रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको याद रखना है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स फ़ोन एंड एसएमएस का परमिशन ज़रूर देना चाहिए। अगर आप एसएमएस का परमिशन नहीं देंगे, फ़ोन का परमिशन नहीं देंगे और कॉन्टैक्ट्स का परमिशन नहीं देंगे तो आपका फ़ोन में whatsapp का वेरिफिकेशन कोड कभी नहीं आएगा। ठीक है, तो आपको आपका फ़ोन में मैसेजेस ऐप पे जाकर ये चेक कर लेना है कि मैसेजेस ऐप को आप ये कॉन्टैक्ट्स, फ़ोन एंड एसएमएस का परमिशन दिया है या नहीं। अगर आपने परमिशन नहीं दिया है तो उसको ये तीन चीज़ का परमिशन आपको देना होगा। तो दोस्तों ये सारे टिप्स आप अगर फॉलो करेंगे तो मैं आशा करता हूँ कि आपका फ़ोन में 100% वेरिफिकेशन कोड आ जाएगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों video कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.